Xiaomi का HyperOS 2.0 China में ऑफिशियली लॉन्च हो चुका है और उसी दिन गाइज अपडेट की गई थी Xiaomi की एंड ऑफ सर्विस की लिस्ट, जो कि अभी तक हम लोग चेक नहीं कर पा रहे थे क्योंकि अभी हम लोग बिजी थे रोड मैप पे, मतलब किन किन डिवाइसेस को अपडेट मिलेगा China में, कौन से डिवाइसेस एलिजिबल हैं, INDIA में किन किन को मिल सकता है, GLOBAL में किन किन को मिल सकता है, तो वो इन्फॉर्मेशन तो मैंने आप लोगों के साथ शेयर कर दी, बट अभी तक उसमें आगे और किन किन डिवाइसेस को मिलेगा ये कन्फर्मेशन देखने को नहीं मिल रही थी। बट आज की वीडियो में वो सारी कन्फर्मेशन, वो सारी कन्फ्यूजन क्लियर होने वाली है। जिन जिन डिवाइसेस का नाम मैं आज की इस वीडियो में लेने वाला हूं उनको HyperOs 2.0 नहीं मिलेगा, ना ही कोई और अपडेट मिलेगा। और उसके अलावा जो भी डिवाइसेस हैं, मतलब जिस कैटेगरी में मैं एंड करूंगा उसके बाद जो डिवाइसेस आए हैं उन सभी को HyperOs 2.0 मिलेगा। तो इस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। वीडियो के स्टार्टिंग में मैंने आपको बता दिया है, आप लोग क्या करो, सिंपली चैनल को सब्सक्राइब कर दो और वीडियो को लाइक कर दो ताकि फ्यूचर में भी आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन मिल सके। और जल्दी से गाइस शुरू करते हैं और मैं आपको बताता हूँ कौन कौन से नए डिवाइसेस को डाला गया है एंड ऑफ सर्विस की लिस्ट में। वैसे मैं टेक्निकली सारे ही डिवाइसेस का नाम लूँगा क्योंकि इस बार क्या हुआ है कि आप लोग HyperOs से HyperOs 2.0 में जा रहे हो, तो मैं पुराने डिवाइसेस भी इंक्लूड करूंगा, इस चीज़ का आप लोगों ने ध्यान रखना है। तो जैसा कि गाइज यहाँ पे आप लोग चेकआउट कर सकते हो, आपको देखने को मिलता है सिक्योरिटी अपडेट फॉर smartphones. ये जो लिस्ट है गाइज वो अपडेट की गई थी 28 अक्टूबर को, और आप सभी को पता है कि उसके बाद ही आपको Xiaomi का HyperOs 2.0 देखने को मिला था, आई थिंक China में लॉन्च इवेंट। तो एंड ऑफ लाइफ की जो लिस्ट है जिसमें हम लोग चलते हैं डायरेक्ट नीचे और यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं MI 10 की पूरी सीरीज़, जिसमें MI 10 lite edition, zoom edition, MI 10T, MI 11 lite भी इंक्लूड है। इसका India edition, global edition, Europe edition, Russia का, इंडोनेशिया का ये भी देखने को मिल रहा है, China का भी देखने को मिलता है। MI 10 सीरीज़ है गाइस, MI Mix 4 है, MI 11 Lite 5G है, Xiaomi Pad 5 Pro China edition है, Xiaomi Pad 5 Pro 5G China edition देखने को मिलता है, Xiaomi Civi China edition है। और ये इसलिए स्पेसिफिक China है क्योंकि यहाँ पे जो लॉन्च हुआ है HyperOs 2.0 का वो China में हुआ है, बट ये सेम डिवाइसेस अपकमिंग डेज में GLOBAL में और INDIA में भी गाइस उड़ने वाले हैं एक तरह से, तो ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है। Redmi सीरीज़ की बात करते हैं तो डायरेक्ट चलते हैं नीचे, इसमें हमें देखने को मिलता है Redmi Note 8 Pro, Redmi Note 8T obviously ये थे ही, Redmi 8A series, Redmi K30, K30 5G, Redmi 10X, Redmi Note 9, Redmi 9A, Redmi Note 10 5G, Redmi K30 Ultra, Redmi 9 Prime, Redmi K30S Ultra, उसके बाद Redmi Note 8, Redmi Note 9 Pro, Redmi Note 9T, Redmi 9T, Redmi 9T Global, Redmi Note 10 Pro Max, Redmi Note 10 Pro, Redmi Go, Redmi Note 10 Pro, उसके बाद Redmi Note 10 Pro, Russia edition, Indonesia edition, Europe edition, Turkey edition, global edition, Redmi Note 10 Turkey, Redmi Note 10 5G Taiwan, Redmi Note 10T Russia, उसके बाद Redmi Note 8 का 2021 एडिशन का उसको भी एंड किया गया है, Redmi Note 10 5G और Redmi K40, Redmi Note 10 GE। तो Redmi Note 11 उसके आगे वाली जो सारी सीरीज है उनको HyperOs 2.0 मिलेगा, चाहे वो Android 14 बेस्ड हो चाहे वो Android 15 बेस्ड हो, अगर वो एलिजिबल है तो।
उसके बाद POCO की बात करते हैं, POCO F1 जो कि ऑब्वियसली नहीं है, POCO X2 भी नहीं है। POCO X3 का रशिया, ताइवान, टर्की जो कि HyperOs के टाइम पे उड़ा दिए गए थे। उसके बाद POCO X3 Pro India वाला इंक्लूड कर दिया गया है, POCO X3 Pro Taiwan भी इंक्लूड कर दिया गया है, POCO M3 Pro 5G Russia include किया गया है, POCO F3 GT India include किया गया है, POCO C31 India include किया गया है, POCO F3 भी गाइस यहाँ पे देखने को मिलता है और POCO X3 GT भी इंडोनेशिया वाला देखने को मिलता है। और नीचे आपको देखने को मिल जाती है लास्ट अपडेट 28 अक्टूबर को। तो इससे ये चीज़ क्लियर हो जाती है गाइस कि अभी तक जो China में लॉन्च इवेंट हुआ है उसके बाद काफ़ी सारे China के डिवाइसेस इंक्लूड किए गए हैं। सेम टू सेम यही डिवाइस आप कॉपी पेस्ट कर दो GLOBAL में भी और INDIA में भी। INDIA में वैसे और डिवाइसेस इंक्लूड होंगे, वो तब होंगे जब HyperOs 2.0 का INDIA लॉन्च इवेंट होगा, और जब GLOBAL का लॉन्च इवेंट होगा ना तब भी इसमें और डिवाइसेस इंक्लूड किए जाएंगे। बट अभी के लिए ये डिवाइसेस कंफर्म हो चुके हैं कि इनको HyperOs 2.0 का अपडेट या कोई भी नया अपडेट देखने को नहीं मिला, जिसमें काफ़ी लिमिटेड डिवाइसेस हैं जो कि काफ़ी अच्छी बात है। सो टेक्निकली गाइस एक तरह से गुड न्यूज़ है कि इन डिवाइसेस को छोड़ के बाकी सभी डिवाइसेस के लिए प्रॉपर पॉसिबिलिटी है जिनका नाम अभी तक कंफर्म नहीं किया गया है फर्स्ट बैच, सेकंड बैच या थर्ड बैच में, उनको देखने को मिल सकता है HyperOs 2.0 का update, but Android 14 based 15 based नहीं होगा। ये चीज़ आप लोगों ने ध्यान रखनी है। बाकी गाइस ओवरऑल ये न्यूज़ मुझे लगता है कि इंपॉर्टेंट थी और आप लोगों को पसंद आई होगी। फ्यूचर में और भी इन्फॉर्मेशन आ रही हैं गाइस सारी, अगर आप लोगों को जाननी है वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके एक अच्छा सा कमेंट करो और कमेंट में बताओ गाइस कि आपके डिवाइस का नाम क्या है। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।